laukikisabji. आज की रेसिपी में हम बनाते हैं बहुत आसान तरीके से लौकी की सब्जी। एक लौकी को लें, उसे छोटे छोटे पीस में छील कर काट लें। उसके बाद इसे हम, इस सब्जी को हम लोग कुकर में बनाएँगे। कुकर में तेल गरम करें, उसके बाद उसमें जीरा, पचफोरन डालकर चटकाएँ। जब जीरा और पचफोरन चटक जाए तो उसमें मिर्च, दो से तीन हरी मिर्च या लाल मिर्च, उसके बाद चार से पाँच जावा लहसुन का काट कर डालें। उसके बाद हल्दी पाउडर थोड़ा सा डालें। उसके बाद एक कटा प्याज डाल के उसे चलाते हुए थोड़ी देर तक भुनेंगे। थोड़ी देर के बाद नमक भी डाल दें, नमक स्वाद अनुसार डालें, उसे चलाएँगे। उसके बाद लौकी को डालेंगे उसमें, कुकर में सारे लौकी को डालेंगे जो हमने पहले से कट करके रख लिया है। लौकी में vitamin A, vitamin C, calcium, iron, magnesium, potassium और जिंक से भरपूर सेहतमंद होता है। पेट की समस्या, अगर आपको एसिडिटी की समस्या है तो लौकी का सेवन फ़ायदेमंद होता है। एक सीटी आने तक लौकी को पका लेंगे। जब सीटी निकल जाए तो लौकी को पानी सुखा लेंगे। ये सिंपल सब्जी बना रहे हैं तो इसका सारा पानी हम लोग तेज़ आंच करके इसे चलाते हुए सुखा लेंगे। आप चाहें तो मैसर की सहायता से भी उसे मसल लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैंने वैसा ही किया है। सिर दर्द, लौकी के सेवन से सिर दर्द की शिकायत दूर की जा सकती है। गंजापन, अगर बाल झड़ने और गंजेपन की समस्या से परेशान है तो लौकी फ़ायदेमंद होता है। अब हम लोग थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे। लगभग ये लौकी सूख गया है, सब्जी रेडी हो गया है। अब हम लोग एक बाउल में निकाल देंगे। गरम गरम लौकी की सब्जी रोटी या पराठा के साथ सर्व करें और खाएं। ये बहुत टेस्टी बनता है। Thanks for watching.